नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं UKSSSC and UKPSC cracker में। तो उत्तराखंड में होम गार्ड की जो नई भर्ती आने वाली है तो उसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप लोग देख सकते हैं। ये जो नोटिफिकेशन है आपका 4 मई 2023 का है। तो इसमें हम डिटेल पर बात करेंगे जो आपकी होम गार्ड की भर्ती रहने वाली है, किस तरीके से भर्ती प्रक्रिया रहेगी, फिजिकल किस तरीके से होगा, मेडिकल किस तरीके से होगा और जो रिटन एग्जाम होने वाला है होम गार्ड भर्ती का, तो पूरा हम डिटेल पर जानेंगे। अगर आप चैनल में नहीं हैं तो चैनल को ज़रूर से आप लोग सब्सक्राइब करें। ये जो आप नोटिफिकेशन देख रहे हैं ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि राधा रतूड़ी अपर मुख्य सचिव जो उत्तराखंड शासन से ये रिलीज़ किया गया है, जिसमें कि जो शासनादेश है मतलब किस तरीके से भर्ती प्रक्रिया कराई जाएगी उसके रिगार्डिंग ये रहेगा। और इसमें हम डिटेल पर बात करेंगे जो कि कमांडेंट जनरल होमगार्ड भर्ती जो रहेगी उस पर हम देखेंगे। तो विषय आप देख सकते हैं उत्तराखंड राज्य में जो आपका होमगार्ड की नई भर्ती जो निर्धारित की गई है उसके संबंध में ये रहेगा। इसमें बताया गया है कि किस तरीके से जो आपका होमगार्ड में जो नियमावली बनाई गई है, जो शैक्षणिक योग्यता है वो किस तरीके से रहेगी। ये जो भर्ती निकाली गई है इसमें महिलाओं के लिए तथा पुरुषों के लिए दोनों के लिए पद रहेंगे। और इसमें आपका सबसे पहले योग्यता की अगर हम बात करें, मिनिमम क्वालिफिकेशन इसमें क्या होनी चाहिए, 10वीं पास, मतलब आप उत्तराखंड से या फिर सीबीएसई से या फिर कोई अदर बोर्ड से 10वीं पास होना कंपलसरी रहेगा। मतलब मिनिमम क्वालिफिकेशन आपकी 10th पास मांगी गई है। आयु सीमा की अगर हम बात करें तो आयु सीमा इसमें मिनिमम 18 वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम आपकी 40 वर्ष तक आपकी आयु सीमा होनी चाहिए। तो होमगार्ड की भर्ती संबंधित जनपद के संपूर्ण क्षेत्र से की जाएगी, ठीक है, मतलब जितने भी जनपद है आपका सभी जगह से की जाएगी। तो ये आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन रहेगा जिसमें कि अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग को जिस तरीके से छूट मिलती है 5 साल की व 3 साल की, वो जो है छूट प्रदान की जाएगी। पर्वतीय क्षेत्र के अभ्यर्थियों के लिए जिनका हिल सर्टिफिकेट है उनको जो है फिजिकल में जो है छूट दी जाएगी। तो ये आप लोगों तो अब बात कर लेते हैं कि भर्ती प्रक्रिया किस तरीके से रहेगी, जो फॉर्म रहेगा वो किस तरीके से रहेगा। तो सीधी भर्ती प्रक्रिया में जो है आपका इसके ऑनलाइन फॉर्म नहीं आते, ऑफलाइन जो है ये फॉर्म निकाले जाते हैं। इसको ना ही UKPSC द्वारा कराया जाता है, ना ही UKSSSC द्वारा कराया जाता है। तो ये आपका कमांडेंट होमगार्ड द्वारा ही जो है ये फॉर्म निकाले जाते हैं। तो इसकी सूचना हम आपको प्रोवाइड करा देंगे, चैनल में बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसमें आप देखेंगे कि जो है दैनिक समाचार के द्वारा जो है आपको प्रकाशित किया जाएगा, ठीक है। तो इसका अपडेट तो हम आपको प्रोवाइड करा देंगे, ऑफलाइन फॉर्म आपको भरना होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से फॉर्म जो है आते हैं, आपको किस तरीके से क्या-क्या उसमें फॉर्म फिलअप करना होगा, तो उसका अपडेट आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो चयन समिति कौन-कौन बनाई गई है इसमें आप देख सकते हैं। भर्ती से संबंधित जिले का जो आपका जिला कमांडेंट होता है, अध्यक्ष जिला अधिकारी द्वारा उप जिलाधिकारी सदस्य और वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक, तो ये सारे लोग जो हैं इसमें आपका चयन समिति में रहेंगे। तो ये सारी चीज़ें होंगी। इसके बाद आपका अगर किसी की एनसीसी है तो उसमें भी जो है आपको तीन नंबर मिलेंगे बी सर्टिफिकेट वालों के लिए, और अगर एनसीसी सी सर्टिफिकेट है तो पाँच अंक जो है इसमें बोनस के तौर पे दिए जाएंगे। साथ में होम गार्ड में अगर किसी के पुत्र हैं या अविवाहित पुत्री या पत्नी है तो पाँच अंक जो है इसमें दिए जाएंगे। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हो गई। और अब बात कर लेते हैं शारीरिक दक्षता किस तरीके से रहेगी, जो फिजिकल होगा आपका किस तरीके से रहेगा। ये आप लोग जो देख रहे हैं ये पुरुषों का फिजिकल देख रहे हैं। सबसे पहले आपकी क्या रहेगी, दौड़ रहेगी जो कि दो किलोमीटर की रहेगी। ठीक है, दौड़ दो किलोमीटर की, अगर आप इसको नौ से दस मिनट के बीच में कर लेते हैं तो पाँच अंक आपको मिलेंगे। आठ से लेकर नौ मिनट के बीच करते हैं तो सात अंक मिलेंगे। सात से आठ मिनट के बीच में करेंगे तो आठ अंक, और छः से लेके सात मिनट के बीच करेंगे तो नौ अंक, और छः मिनट तक कर लेंगे तो दस अंक आपको पूरे पूरे जो है इसमें मिल जाएंगे। इसके बाद होगा क्रिकेट बॉल थ्रो, जैसे आपने पुलिस कांस्टेबल में देखा होगा उसी तरीके का ये रहेगा, जिसमें कि पचास मीटर फेंकने में पाँच अंक, पचपन मीटर में साठ अंक, साठ मीटर में सात अंक और पैंसठ में आठ अंक और सत्तर मीटर फेंकने में आपको दस अंक जो है इसमें क्रिकेट बॉल थ्रो में मिलेंगे। लंबी कूद इसमें जो है रहेगी, जो कि बारह फीट में पाँच अंक हैं, तेरह फीट में छः अंक हैं, चौदह फीट में सात अंक हैं, पंद्रह फीट में आठ अंक हैं और सोलह फीट में दस अंक आपको जो है इसमें मिलेंगे। अब बात करते हैं महिलाओं का किस तरीके से जो है फिजिकल होगा। उनकी भी जो है दौड़ चाल रहेगी जो कि 500 मीटर आधा किलोमीटर रहेगी, जिसमें कि आपको तीन से लेके चार मिनट तक अगर आप कंप्लीट कर लेंगे तो पाँच अंक, तीन मिनट से लेके साढ़े तीन मिनट तक करेंगे तो छः अंक, दो मिनट से लेके तीन मिनट के बीच करेंगे तो आठ अंक और ढाई मिनट के अंदर अगर आप कंप्लीट कर लेते हैं तो दस अंक आपको पूरे पूरे मिल जाएंगे। अब बात करते हैं क्रिकेट बॉल थ्रो, जो कि पंद्रह मीटर आपको फेंकना होगा, पाँच अंक मिलेंगे, बीस मीटर में छः अंक, पच्चीस मीटर में सात अंक और तीस मीटर में आठ अंक और पैंतीस मीटर में दस अंक जो है इसमें मिलेंगे। ठीक है, इसके बाद हो गया आपका लंबी कूद, आठ फीट अगर आप कूदेंगे तो पाँच अंक हैं, नौ फीट में आपके छः अंक हैं, दस फीट में आपके सात अंक हैं और ग्यारह फीट में आठ अंक हैं और बारह फीट में दस अंक जो है इसमें दिए जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें होंगी। और इसमें जो है उपयुक्त शारीरिक दक्षता परीक्षा जो मापदंड रहेंगे उल्लेखित टाइम में ही जो आपको कवर अप करने होंगे, अगर आप नहीं करते हैं तो आपको अनक्वालिफाइड माना जाएगा। ठीक है, तो इसके बाद आपका अभ्यर्थी शारीरिक दक्षता लिखित परीक्षा के पूर्व की जाएगी, मतलब जो आपकी शारीरिक दक्षता है लिखित परीक्षा से पूर्व की जाएगी। ठीक है, तो ये सबसे बड़ा अपडेट रहेगा। शारीरिक दक्षता में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को जो है लिखित परीक्षा के लिए सम्मिलित किया जाएगा, मतलब आपका पहले फिजिकल होगा उसके बाद ही जो है आपका रिटन एग्जाम रहेगा। अब बात करते हैं लिखित परीक्षा किस तरीके से रहेगी। तो ये आपका लेटेस्ट अपडेट है, मतलब 2023 का आप लोग यहाँ पे डेट भी देख सकते हैं।
Section officer home guard department और तीन मई 2023 का ये रहेगा, जिसमें कि लिखित परीक्षा आपकी उत्तराखंड मुख्यालय द्वारा ही जो है कराया ये सब चीज़ें जाएंगी। लिखित परीक्षा आपकी 50 अंक की रहेगी, एक घंटे का आपको समय मिलेगा, जिसका सिलेबस रहेगा हिंदी, अंक गणित, सामान्य ज्ञान, उत्तराखंड राज्य से संबंधित बहुविकल्पीय जो आपके एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन पेपर रहेंगे और न्यूनतम आपके 17 अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों को जो है उत्तीर्ण माना जाएगा। तो एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन पेपर आपका रहेगा जो कि 50 अंक का रहेगा और मिनिमम आपके जो है 17 अंक को जो है क्वालिफाइड माना जाएगा। साथ में एक अंक, ठीक है, एक नंबर आपको एक अंक के मिलेंगे और नेगेटिव मार्किंग भी इसमें 0.25 की रहेगी। और इसमें आपको जो है दो कार्बन कॉपी मिलेगी, एक आप अपने साथ ले जा सकते हैं और एक जो है जमा हो जाएगी। इसके बाद जो है आपका उत्तराखंड राज्य से जितने भी अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, अन्य श्रेणियों को जो है इसमें आरक्षण मिलेगा। और इसके बाद आपको मेडिकल परीक्षण जो है आपका रहेगा। तो मेडिकल परीक्षण में किस तरीके से रहने वाला है यहाँ पर आप देख लें। चयनित अभ्यर्थियों को जो है आपका स्वास्थ्य परीक्षण संबंधित फॉर्म उसी दिन या अथवा अगले दिन आपको भरना होगा। उसमें आपका सबसे पहले क्या चेक किया जाएगा, आंखों की जांच रहेगी जो कि छः बाई छः होनी चाहिए या फिर छः बाई नौ से कम नहीं होनी चाहिए। दाहिने आँख की छः बाई छः होनी चाहिए या फिर उससे कम नहीं होनी चाहिए। और जो घुटने हैं आपके सटे हुए नहीं होने चाहिए, सपाट पैर नहीं होने चाहिए, बो लेग नहीं होनी चाहिए, वेरिकोस जो नसें दिखती हैं वो नहीं होनी चाहिए, दिव्यांगता नहीं होनी चाहिए और अन्य किसी भी प्रकार का विकार नहीं होना चाहिए जो कि आपकी ड्यूटी में बाधा उत्पन्न करें, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें रहेंगी और आपका किसी भी मतलब आप मेडिकल बोर्ड से मान्यता प्राप्त से निरस्तीकरण किया जाएगा, मतलब ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो इसको मैं पीडीएफ आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करा दूंगा, एक बार आप और अच्छे से देख लें। इसके बाद जो है आपका चयन प्रमाण पत्र जो है बनाया गया जाएगा। अंतिम रूप से जो आपका चयन हो जाएगा, फिजिकल अच्छे से हो जाएगा, रिटर्न हो जाएगा और मेडिकल होने के बाद आपका पुलिस वेरिफिकेशन जो है कराया जाएगा। इसके बाद जो है जितने भी अभ्यर्थी जो भी आपने फॉर्म भरते समय लगाया होगा उनकी फ़ोटो स्टेट और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स को ले जाना होगा जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रहेगा। तो ये सारी चीज़ें होंगी कि किस तरीके से आपको फॉर्म फिलअप करना है और कैसे रहेगा। तो ये जो आपका अपडेट रहने वाला है 2023 मई का रहेगा। तो अब बात कर लेते हैं कि पोस्टें कितने आने वाली हैं और फॉर्म जो है कब से ऑनलाइन या ऑफलाइन आप लोग फिलअप कर पाएंगे। तो ये आप अगर देखें तो ये आपका 2023 मतलब आपका 3 मई 2023 का आपको ये नोटिफिकेशन देखेंगे, जिसमें कि राधा रतूड़ी अपर मुख्य सचिव द्वारा जो है साइन किए गए हैं, ठीक है। तो ये अभी शासनादेश जारी हुआ है जिसमें कि पुरुषों की जो पोस्टें आपकी रहेंगी जो कि 400 के करीब पोस्टें रहेंगी, ठीक है। संभावित आपकी करीब करीब 400 के करीब पोस्टें रहेंगी और महिलाओं की 300 के करीब पोस्टें रहेंगी, ठीक है। तो ये आपका संभावित पोस्टें रहने वाली है पुरुषों और महिलाओं की। अब बात करते हैं फॉर्म कब तक आएंगे, तो अभी देखिए शासनादेश जारी होगा, उसके बाद कुछ फॉर्मेलिटीज़ होंगी, तो काफ़ी समय लग सकता है। जहाँ तक है अगस्त तक, ठीक है, जुलाई या अगस्त तक आपको ये फॉर्म देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो कोई भी अपडेट मिलेगा इसके रिगार्डिंग हम तो कोई भी अपडेट मिलता है सबसे पहले आपको प्रोवाइड करा देंगे, तो चैनल के साथ बने रहिए। ये नोटिफिकेशन मैं आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करा दूंगा, वहां से जाके आप लोग देख सकते हैं, जिसमें कि आपको फिजिकल की तैयारी करनी है और मेडिकल, और जिस तरीके से आपका रिटन एग्जाम रहेगा तो उसी तरीके से आप लोग प्रिपेयर रहें। अगस्त या जुलाई तक आपको ये नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये आपका ऑफिशियल अपडेट रहेगा, चैनल के साथ बने रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।